तो दोस्तों मैं ट्रिगर वाली और battery वाली diwali वाली gun तो बना चुका हूँ, लेकिन मैंने सोचा है क्यों ना इस बार चलो लाइटर वाली gun बनाया जाए। जो cigrate की जो लाइटर होती है उससे हम gun बनाएंगे। तो अभी कुछ दिन पहले ही मैंने इस पर gun बनाया था, लेकिन मैंने उसकी हैंडल और पाइप वगैरह नहीं बनाए थे। तो चलो अभी हम उसके आगे का प्रोसेस करते हैं और वीडियो को शुरू करते हैं। तो हेलो दोस्तों, मैं हूं शुभम और आप देख रहे हैं हमारा कूल एक्सपेरिमेंट। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। तो यार दोस्तों, आप लोगों ने कुछ दिन पहले देखा होगा कि मैंने इस तरीके की लाइटर वाली gun बनाई थी और मैंने बोला था मैं इसी के ऊपर पाइप और हैंडल लगाकर इसे रियल gun बना रियल gun जैसा बना दूंगा। लेकिन अभी मुझे उस gun को रियल gun जैसा बनाने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो रही है क्योंकि उसकी डिज़ाइन उस तरीके की है नहीं। तो मैं उसे बाद में फिर कभी बना दूंगा। अभी यहाँ पे मैं जो बना रहा हूँ diwali वाली gun, वो उसके ऊपर नहीं है, ये दूसरे टाइप के लाइटर वाली gun है। तो चलिए इस तरीके की मैंने पाइप ले ली है और इसको ऊपर से मैंने यहाँ पे कट कर दिया है कुछ इस तरीके से, जिससे कि इस तरीके जो cigrate वाले लाइटर हो वो इसके अंदर आ जाए कुछ इस तरीके से। तो कट को हमको थोड़ा सा बड़ा ही रखना है आगे तक, जिससे कि ऑक्सीजन भी वहाँ पे पहुँचता रहे तभी वो जलेगा, क्योंकि वो एलपीजी गैस है ऑक्सीजन के साथ जलती है। और उसके बाद यहाँ पे मैं एक MDF का टुकड़ा लेकर इसके ऊपर gun के हैंडल का शेप दे करके मैं इसे gun के हैंडल के आकार का काट दे रहा हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो इसे मैंने कट कर दिया है कुछ इस तरीके से। और उसके बाद उस पाइप को, स्टील वाली जो पर्दे वाली मोटी वाली पाइप हमने ली थी, उस पाइप को इसके ऊपर फिट कर देने के लिए यहाँ पे मैं इसे थोड़ा घीस दे रहा हूँ इस तरीके से। और सैंड वाले पेपर से मैंने घिस दिया है और उसके बाद इस पाइप के ऊपर भी हम सैंड पेपर लपेट करके इसे थोड़ा घिस देंगे ऊपर से, ताकि ये उसी पाइप के आकार का ऊपर से हो जाए और इसके ऊपर पाइप में फिट कर सकूँ आसानी से। और इसके आगे का ये वाला टुकड़ा मैंने रखा था तो मैं इसे भी काट के हटा दे रहा हूँ क्योंकि मैंने अपना थोड़ा आइडिया चेंज कर दिया है। तो उसको यहाँ पे मैं काट के हटा दे रहा हूँ। और अब दोस्तों इसके ट्रिगर को बनाने के लिए हम यहाँ पे थोड़ा जगह बनाएंगे ताकि हम इसके ट्रिगर को फिट कर सकें। तो चलिए उसके लिए हमें इस टाइप की ड्रिल बिट की ज़रूरत पड़ेगी। तो इसको बोलते हैं कटिंग ड्रिल बिट। इसको आप अमेज़ोन पे सर्च करोगे तो वो आपको मिल जाएगा। अगर आपके पास इस तरह की ड्रिल बिट नहीं है और दूसरा कोई टूल है या फिर दूसरा कोई आइडिया है तो आप उससे भी इसे यहाँ पे इस तरीके की शेप में कट कर सकते हो, यहाँ पे छिल सकते हो इसे। लेकिन मेरे ख्याल से ये आइडिया बेस्ट होगा, आप अगर इस ड्रिल बिट से काम लोगे तो ये बेस्ट होगा। तो चलिए वहाँ पे मैंने ट्रिगर लगाने के लिए इसे इस तरीके से छिल दिया है और उसके बाद इस स्टील वाली पाइप को हमको इसके ऊपर चिपका देना है। तो यहाँ पे मैं फेविकोल लगा रहा हूँ क्योंकि फेविकोल जो होता है वो एरल डाइट से जल्दी सूख जाता है। आप चाहो तो एरल डाइट भी लगा सकते हो, लेकिन एरल डाइट सूखने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है। लेकिन फेविकोल में एक नुकसान है कि ये पानी लगेगा तो फूल जाएगा, बेकार हो जाएगा। लेकिन यार पानी कौन यहाँ पे लगाने जा रहा है, तो यहाँ पे एरल डाइट की ज़रूरत नहीं है, आप फेविकोल लगाओगे तो भी काम हो जाएगा, आप जल्दी सूख जाए, रात भर में सूख जाता है।
और उसके बाद यहाँ पे हैंडल को मैंने चिपका दिया है। और उसके बाद इसके अंदर हमने एक लकड़ी का टुकड़ा यहाँ पे आप देख सकते हो मैं चिपका दे रहा हूँ, ताकि जब भी मैं ऊपर से लाइटर लगाऊँ तो लाइटर ज़्यादा अंदर ना चला जाए gun के। तो चलिए अभी यहाँ पे मैं आप लोग को लाइटर भी लगा के अभी दिखा दूँगा कि ये लकड़ी का टुकड़ा किस तरीके की लाइट, किस तरीके से लाइटर को अंदर से सपोर्ट देता है। तो इस तरीके के यहाँ पे मैंने एक पीवीसी पाइप ले ली है, इसे मैंने थोड़ा सा कट कर दिया है और इसे मैं बिल्कुल गर्म कर दूँगा। तो अगर आपके पास गर्म करने की ये वाली मशीन नहीं है तो आप गैस से भी गर्म कर सकते हो, क्योंकि जब मेरे पास मशीन नहीं थी तो मैं गैस से ही गर्म करता था। तो गर्म कर देने के बाद ये जो टुकड़ा हमने कट किया प्लास्टिक है बिल्कुल मुलायम हो जाएगा और जिस भी शेप में आप लाना चाहो उस शेप में आ जाएगा। तो यहाँ पे मैं इसके लाइटर के इस तरीके से लपेट करके इस शेप में ले आ रहा हूँ ताकि मैं इसमें लाइटर फिट कर सकूँ। और उसके बाद इसको मैं ऊपर से थोड़ा सा काट दे रहा हूँ और उसके बाद फेविक्विक लगा करके इसको पाइप के ऊपर यहाँ पे आपको चिपका देना है। आप और मजबूती के लिए बाद में एरल डाइट या फिर फेविकोल भी इसके ऊपर लगा सकते हो। फ़िलहाल से अभी मुझे वीडियो जल्दी बनानी है, इसलिए मैं केवल फेविक्विक से चिपका दे रहा हूँ। हालांकि ये भी काफ़ी ज़्यादा मजबूत है, ये टूटेगा नहीं। आप और मजबूत करना चाहो तो एरल डाइट वगैरह लगा सकते हो। तो अब दोस्तों यहाँ पे आप लाइटर को इस तरीके से लगा सकते हो और जब भी ज़रूरत पड़े निकाल सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो आप लाइटर वर्क कर रहा है और ये कुछ इस तरीके से फिट हो जाता है। और यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने जो बोला था अंदर जो मैंने लकड़ी लगाई थी ये कुछ इस तरीके से लाइटर को सपोर्ट दे रहा है, जिससे कि लाइटर ज़्यादा अंदर नहीं जा रही है, वो एक जगह पे आकर के रुक जा रही है। तो मैंने लकड़ी को इसीलिए चिपकाया था। तो लाइटर को आप निकाल भी सकते हो, लगा भी सकते हो। तो अभी उसके ट्रिगर बनाने के लिए इस तरीके से मैंने तीन लोहे के टुकड़ों को काट लिया है और इसे कुछ इस तरीके से रख करके हमें वेल्डिंग करना है। तो वेल्डिंग करने से पहले आप किसी पटरे पे फेविक्विक से इसे चिपका लेना, फिर वेल्डिंग करोगे तो ये हिलेगा नहीं और फिर आप उसे छुड़ा लेना तो ये आसानी से वेल्डिंग हो जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मैंने इसे वेल्डिंग कर दिया है और कुछ इस तरीके से हमें इसे लगा देना है। तो इसका ये होगा कि जब भी हम ट्रिगर को दबाएंगे तो लाइटर के जो बटन है वो अपने आप दब जाएगी। तो चलिए ऊपर से मैं थोड़ा घीस करके इसके क्षेत्रफल को बढ़ा दे रहा हूँ ताकि जब भी मैं उसको यहाँ पे चिपकाऊँ तो ये अच्छे से लाइटर का जो बटन है वहाँ पे चिपक जाए। तो इसलिए मैंने घीस दिया है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा एरिया वो कवर करे। तो चलिए अभी यहाँ पे मैं इसे फेविक्विक से चिपका दे रहा हूँ और इसको चिपका देने के बाद यहाँ पे मैं पीछे के साइड में भी एक सपोर्ट दे दे रहा हूँ ताकि जो इसकी ट्रिगर है वो उसको एक अच्छा सपोर्ट मिले और वो जल्दी निकले नहीं, टूटे नहीं और वो पीछे के साइड से लटके नहीं। तो चलिए यहाँ पे मैं इसके नीचे पेंच लगा दे रहा हूँ कुछ इस तरीके से। और अभी इसके ट्रिगर को पीछे से भी सपोर्ट मिल गया है और आगे से तो ये चिपका है ही, और जो एक्स्ट्रा पेच है उसे मैं काट दे रहा हूँ।
तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरीके का लुक दे रहा है और यार देखने में भी ये काफ़ी मस्त लग रहा है, बिल्कुल जैसे कोई रियल gun हो उस तरीके का लुक दे रहा है। तो चलिए अभी आप देख सकते हो इसकी ट्रिगर कुछ इस तरीके से काम कर रही है, लेकिन ये अभी हमारा gun कंप्लीट नहीं हुआ है, अभी भी इसमें काफ़ी वर्क बाकी है। तो यहाँ पे मैंने एक गोल सा इस तरीके से लकड़ी का टुकड़ा ले लिया है और आप चाहो तो इसे घीस करके भी बना सकते हो। और यहाँ पे मैंने एक छेद कर दिया है, छेद को मैंने इतना बड़ा रखा है जिससे कि जो बीड़ी बम की जो सुतली होती है, बीड़ी बम की जो बत्ती होती है वो उसके अंदर आ जाए। तो अभी चलिए मैं इसे घूस घीस करके थोड़ा कुएं जैसी आकृति बना दे रहा हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ कुएं जैसी आकृति मैंने बना लिया है ताकि इसके अंदर जो बम की जो सुतली है, बम का जो ये जो बत्ती है वो आसानी से आप अगर कहीं भी टच करोगे और उसके अंदर डालोगे तो आसानी से चले जाएगा, आपको ज़्यादा निशाना लगा करके उसके अंदर नहीं डालना होगा। तो चलिए अभी यहाँ पे जो स्टील की जो पतली वाली जो पाइप होती है, जो पर्दे वाली होती है, उसे हमने ले लिया और इसके पीछे मैं इस लकड़ी को लगा दे रहा हूँ। तो दोस्तों कुएं जैसे आकृति के फ़ायदा यही होगा कि आप जब भी ऊपर से बम को डालोगे तो वो आसानी से छेद से बाहर निकल जाएगा, वरना आपको बहुत देख करके ही लगाना पड़ेगा, वो जल्दी निकलेगा नहीं। तो मैंने कुएं जैसे आकृति बना दी है जिससे कि ये आसानी से उस छेद तक उसकी बम की सुतली चली जाएगी। और दोस्तों इस लकड़ी, ये लकड़ी कायदे से पाइप को पकड़ ले, उसलिए मैंने दो छेद कर दिए ऊपर और वहाँ पे मैं कील ठोक दूंगा जिससे कि ये लकड़ी इस पाइप को मजबूती से पकड़ लेगी और ये बम के झटके से लकड़ी बाहर नहीं निकलेगी। तो चलिए यहाँ पे मैं जो पतला वाला कील है उसे मैं ठोक दे रहा हूँ और यहाँ पे मैंने दोनों तरफ से कील इस तरीके से ठोक करके मैं कील को काट दे रहा हूँ और उसे घिस दे रहा हूँ। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कील को लगा देने से फ़ायदा ये होगा कि जो लकड़ी है वो पाइप को अच्छे से पकड़ लेगी और बम के झटके से ये लकड़ी जो है वो बाहर नहीं निकलेगी। तो ये काफ़ी ज़्यादा मजबूती से भी मजबूत हो चुका है, आपको इसको चिपकाने की ज़रूरत नहीं है। तो अब इसको gun के हमको आगे लगाना है, लेकिन ये gun से काफ़ी छोटी पाइप है, पीछे पर्दे की मोटी वाली पाइप लगी है, आगे पतली वाली पाइप लगी है, लेकिन दोनों पाइप ही पर्दे वाली पाइप है। तो अभी चलिए इसको हम टेप लगा करके थोड़ा पीछे की साइड से मोटा कर देते हैं, अब ये आसानी से इसके अंदर चला जाएगा। तो चलो अभी मैं इसके अंदर इसे डाल दे रहा हूँ और इसको डाल देने के बाद आपको इसको फेविक्विक से बिल्कुल अच्छे से चिपका देना है और ये वर्क करेगा, डरने वाली कोई बात नहीं है। ऐसा नहीं है कि बम के झटके से टूट जाएगा, ऐसा बम मैं इसे काफ़ी बार चला चुका हूँ। तो आपको इसको फेविक्विक से अच्छे से चिपका देना है, जिस तरीके से मैं चिपका रहा हूँ यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, बिल्कुल अच्छे से ये वर्क करेगा और पकड़ लेगा। और अगर आप इसे और ज़्यादा मजबूत बनाना चाहते हो तो ऊपर से कोई छोटी सी कील यार इसमें छेद करके ठोक देना, तो ये मजबूत हो जाएगा। और ऊपर से यहाँ पे मैंने एक बड़ा सा छेद कर दिया है, क्योंकि लाइटर को जलने के लिए यार भरपूर ऑक्सीजन चाहिए तभी ये जलेगा, क्योंकि एलपीजी गैस ऑक्सीजन के साथ जलती है, वरना ये जलेगी नहीं। तो बेहतर है अगर आप इसके ऊपर एक होल कर दो और होल को आप जितना बड़ा रखोगे उतना ही अच्छा है, ये gun और ज़्यादा अच्छे से वर्क करेगा।
और यहाँ पे दोस्तों इसके पीछे के साइड को मैंने बंद करने के लिए इस तरीके से गोल सी लकड़ी मैंने घीस करके बना ली है और इसको मैं पीछे लगा करके इस तरीके से फेविक्विक लगा दे रहा हूँ ताकि इसका कलर डार्क हो जाए और ये चिपक जाए। तो चलिए अभी ये हिस्सा तो कंप्लीट हो गया है, अभी लास्ट हिस्सा बाकी है जो जो ट्रिगर होती है उसके नीचे की जो लोहा होती है जो गोल सी, उसको हमें बनाना है। तो इसे मैं टीन एलुमिनियम का बनाऊंगा क्योंकि एलुमिनियम की चादर काफ़ी मुलायम होती है, जल्दी बेंड हो जाएगी। तो चलिए कुछ इस तरीके से हमें को इसको शेप दे देना है और उसके बाद दूसरे तरफ से भी हम स्केल रख करके इसको इस तरीके से मोड़ देंगे। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरीके से मोड़ करके हमें इसे पीट देना है। हथौड़े की मदद से आप पीट सकते हो और उसके बाद प्लास की मदद से आपको इसको बेंड कर देना है, मोड़ देना है। तो इसीलिए मैंने एल्यूमिनियम का चद्दर लिया था, ये आपको हार्डवेयर के दुकान पर मिल जाएगा आसानी से। तो एल्यूमिनियम की चद्दर क्या होता है कि बड़ी मुलायम होती है, आसानी से बेंड हो जाती है, मुड़ जाती है, किसी भी शेप में आप इसे ला सकते हो। तो चलिए इसको कुछ इस शेप में मैंने ला करके कुछ इस तरीके से इसको कटिंग कर दिया है ताकि ये gun में इस तरीके से घुस जाए। तो यहाँ पे मैंने इसे आगे के साइड में और पीछे के साइड में मैं इस तरीके से घुसा दे रहा हूँ और उसके बाद हमको इसको फेविक्विक से अच्छे से चिपका देना है। और आप और ज़्यादा अच्छा मजबूत करने के लिए आप एरल डाइट या फिर फेविकोल भी लगा सकते हो, लेकिन अभी मुझे वीडियो में थोड़ा जल्दी वर्क करना है इसलिए मैं केवल फेविक्विक से चिपकाऊंगा। तो यहाँ पे मैं फेविक्विक से चिपका दे रहा हूँ, आप इसे और मजबूत करने के लिए इसमें एरल डाइट या फिर फेविकोल वगैरह लगा सकते हो। तो दोस्तों अभी ये gun हमारी बन के कंप्लीट हो चुकी है। आप बताओ इस gun का लुक कैसा है और फिनिशिंग कैसी है, मुझे ज़रूर से बताना, क्योंकि मैं चाहता हूँ यार मैं कोई भी चीज़ बनाऊँ तो वह देखने में बेस्ट लगे और मस्त मज़ा दे। तो यहाँ पे दोस्तों gun बन के हमारी कंप्लीट हो चुकी है। और यहाँ पे इस तरीके के आगे के साइड में मैंने जो पतली वाली जो कील होती है उसको बेंड करके मैंने इसे इस तरीके से यहाँ पे गर्म करके लगा दिया है ताकि बम के झटके से ये टूट ना जाए, क्योंकि यहाँ पे मैंने इसे फेविक्विक से चिपकाया कहीं वो छूट ना जाए, क्योंकि यार एक बार ये छूट चुका है। तो चलिए उसे मैंने बेंड करके लगा दिया है, अभी वो भी हिस्सा हमारा मजबूत हो गया है। तो चलिए अभी हम इसकी टेस्टिंग करेंगे। तो ये हमारी gun तैयार है और इसको चलाना यार बिल्कुल आसान है। बम डालने का तरीका भी मैंने बिल्कुल इजी बना दिया है, क्योंकि अंदर की जो लकड़ी है उसे मैंने कुएं जैसी आकृति दी है, जिससे कि आप बम को किसी भी तरीके से ऊपर डाल दोगे ये अपने आप छेद में चला जाएगा, आपको निशाना लगा करके छेद में डालने की ज़रूरत नहीं है। तो मैंने आकृति को कुछ इस तरीके से बनाया कि आपको बम जैसे चाहे वैसे डाल दो, ये छेद में आसानी से चला जाएगा। तो चलिए अभी यहाँ पे आपको बम कुछ सुतली दिख भी रही होगी, मैंने दिखाया है। तो चलिए अभी हम इसे चला के देखते हैं और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये कुछ इस तरीके से चलता है। तो दोस्तों पहली बम तो यार ढुस्सी थी, उतना ज़्यादा मज़ा नहीं आया। चलो एक बार इसे हम और चला के देखते हैं और देखते हैं ये कैसा पावर है।
तो यार दूसरी बम भी यार पहले जैसी बम, पहले तो मैं gun चलाता था तो यार झटका लेता था, अभी यार पहले जैसी सॉलिड बम नहीं मिली है। फिर भी अगर आपके पास सॉलिड बम हो तो ये और ज़्यादा तेज़ और ज़्यादा मस्त चलेगी। सब कुछ बम के ऊपर डिपेंड है यार। तो दोस्तों I hope कि आप लोग को ये वाली gun हमारी ज़रूर से अच्छी लगी होगी। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को शेयर करना मत भूलना। तो फिर मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।